ॐ नमः शिवाय। सभी हमारे जितने भी साधक हैं और साध्वी हैं, वो मुझसे ज़्यादातर एक ही प्रश्न पूछते हैं कि गुरुजी कोई ऐसा मंत्र बताइए जो एक बार में सटीक काम करे। आपके जितने भी मंत्र हैं इनमें काफ़ी संख्या है जाप करने की, जिसके चलते मुझे काफ़ी समय लगता है। कृपया करके कोई ऐसा एक मंत्र बताइए या ऐसा प्रचंड कोई totka या विधि हो जिससे कि एक बार में ही हमारा जो निशाना है वो बिल्कुल सही जगह लगे, गुंजाइश की कोई बात ही ना हो, गुंजाइश की कोई सीमा ना हो। कोई ऐसा अगर मंत्र है तो कृपया बताइए। ये प्रश्न मेरे से कम से कम पिचानवे से ज़्यादा लोगों ने पूछ लिया है इस मंत्र के बारे में कि कुछ भी ऐसा बताइए जो एक बार में ही हो। साधक या मेरे भाई जो भी हैं वो बोलते हैं कि ऐसा मंत्र बताइए कि लड़की भागी भागी चली आए, दौड़ी दौड़ी चली आए, बिल्कुल सब कुछ उसकी सुध बुध जो है वो गुम हो जाए। एक बार मैं यहाँ से प्रयोग कर दूँ और वो सीधा लग जाए उस पर और मेरा काम बन जाए। यदि ऐसा कोई मंत्र है तो बताइए। और जो साध्वी हैं वो कहती हैं कि मेरे जो पति हैं जो मुझे छोड़ के चले गए या मेरे जो पार्टनर थे, बॉयफ्रेंड या इत्यादि जो भी हैं, वो मुझसे बात नहीं कर रहे या मुझसे दूर चले गए, ऐसा कोई प्रयोग बताइए जो एक बार में ही इतना कारगर हो कि इसके बाद कुछ करने की नौबत ही ना आए। तो आज जो मैं आपके लिए ये मंत्र लेके आया हूँ ये इतना अत्यंत प्रभावशाली और प्रचंड है कि इसको अगर सही तरीके से किया तो एक बार में ही काम बन जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये आती है कि आपकी जो क्षमता है बोलने की, मंत्र उच्चारण है, वो आप किस तरीके से करते हैं। यदि मंत्र उच्चारण सही तरीके से होगा तो स्वतः काम बनता है। मंत्र में त्रुटि आती है तभी काम नहीं बनता, या फिर आपकी अंदरूनी भावना सही न होने के कारण मंत्र जो है काम नहीं करता। कई कबार हमारा ध्यान कहीं होता है और हम कहीं और होते हैं और मंत्र जाप चल रहा होता है तो काम नहीं बनता। ध्यान रहे, आप मानसिक और शारीरिक तौर पे एक जगह होने चाहिए, तभी आपके लिए मंत्र काम करेगा। और इस दुनिया में सभी मंत्र सभी के लिए काम नहीं करेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें मंत्र किसी और के द्वारा भी जाप करवाना पड़ता है, लेकिन अधिकतर मंत्र ऐसे होते हैं जो अगर सही तरीके से सुबह निवृत्त होकर ब्रह्म मुहूर्त में जाप किया जाए तो वो कारगर हो जाते हैं। तो ऐसा ही चामुंडाई देवी का एक महामंत्र है जिसको आप बड़े ही ध्यान से सुनिए और प्रयोग करिए और उसके बाद देखिए क्या चमत्कार होता है आपके जीवन में। अधिक इसमें परिश्रम या सोचने की ज़रूरत नहीं है, इसका कोई दुष्परिणाम भी नहीं है, तो आप आसानी से इसको अपने जीवन में प्रारंभ कर सकते हैं या आजमा सकते हैं।
मंत्र है, उसकी फ़ोटो को पकड़ना है जिसको आप वशीभूत करना चाहते हैं और मंत्र बोलना ओम ऐं क्लीं, बस इतना है, इससे बड़ा नहीं है। ये बहुत ही प्रचंड मंत्र है। एक बार फिर से ओम ऐं क्लीं, बस इस मंत्र को बोलिए 21 बार उसकी फ़ोटो को पकड़ के, और उसके बाद देखिए क्या चमत्कार होता है। अपना मोबाइल फ़ोन अपने पास रखिए, अगर उसके पास आपके मोबाइल का नंबर है तो तुरंत फ़ोन आता है, अगर फ़ोन नंबर नहीं है तो मिलने का प्रस्ताव कहीं ना कहीं से बन जाएगा। और ये इतना प्रभावशाली मंत्र है कि देखिए, जहाँ पर मंत्र में एंग क्लींग ये सब चीज़ें लग जाती हैं तो वो मंत्र और भी ज़्यादा फुर्ती से काम करने लगता है। तो याद रखिए, जिस मंत्र में आपको एंग क्लीम ये सब चीज़ें मिलें उसको ज़रूर प्रयोग करें, बजाय उनके कि जो साधारण मंत्र हों। इनमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा होती है, शक्ति होती है, और अगर इसको सही तरीके से किया जाए, मैं बार बार कहता हूँ, तो साधक को मनचाहा जो भी आप रिजल्ट चाहते हैं वो आपको मिलता है। लेकिन बात ये आ जाती है कि हम पहले से इतने मंत्र जाप कर चुके होते हैं, थक चुके होते हैं और हमारा उतना उत्साह नहीं होता। इसमें आपका उत्साह, विश्वास और थोड़ा सा धैर्य चाहिए। जब ये तीनों मिलेंगे उसके बाद आप जाप करिए। इसको अगर सुबह ब्रह्म मुहूर्त यानी कि चार बजे से छः बजे के बीच में करें तो बहुत ही अच्छा प्रभाव मिलता है। इसको किसी पेड़ के नीचे बैठ के भी किया जा सकता है या किसी शांत माहौल में, और उसके बाद देखिए आप खुशी के मारे आप झूम उठेंगे, आपकी मुरादें पूरी होने लगेंगी। लेकिन अगर इसको गलत अपने मतलब साधने के लिए प्रयोग किया जाए तो ये काम नहीं करता। इसलिए अपने मतलब को साधने के लिए ना करें, अपना इष्ट का नाम लेके अगर आप वाकई किसी समस्या से ग्रस्त हैं तभी इसका प्रयोग करें। मंत्र उच्चारण आपके अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए नहीं है, ये किसी की ज़िंदगी को बर्बाद होने से बचाने के लिए है। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप जो जाप कर रहे हैं वह सही है। क्या इस मंत्र जाप से मैं किसी की ज़िंदगी बर्बाद तो नहीं कर रहा? क्योंकि अधिकतर ऐसा होता है, साधक या साध्वी अपना उल्लू सीधा करने के लिए मंत्र उच्चारण करते हैं, अपनी काम वासना को शांत करने के लिए मंत्र उच्चारण किया जाता है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यदि आप शादी करना चाहते हैं या किसी से सच्चा प्रेम करते हैं दिलो जान से, तो ही इस मंत्र का प्रयोग करें और इसके चमत्कार से अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़िए। ये बहुत ही प्रचंड है, इसके आगे दो राय की कोई ही गुंजाइश नहीं है। आप सिर्फ इसको एक बार आजमाइए और उसके बाद देखिए। अगर पहली बार में काम नहीं करता तो दूसरी बार में करेगा, क्योंकि कई बार हमारे अंदर त्रुटि होती है और हमें लगता है कि काम नहीं हो रहा। बहुत से ऐसे साधक आते हैं जो बोलते हैं कि सर आपके जो मंत्र हैं वो काम नहीं करते। मैं उनको कुछ नहीं बोलता क्योंकि मुझे पता है मेरे सारे मंत्र काम करते हैं और जो उपाय या टोटके बताए हैं वो सभी काम करते हैं। बस आपके ऊपर ये डिपेंड है कि आप इनको किस तरह से अपने जीवन में लेते हैं।
हमेशा ऊपर वाले को याद कीजिए, ऊपर वाले का धन्यवाद कीजिए कि आपको उसने ये जीवन दिया, ये मनुष्य का जीवन, अति दुर्लभ जीवन दिया। हमेशा उसका शुक्रिया अदा करिए। लेकिन हम हम यही सोचते हैं कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है। क्या कभी आपने सोचा है कि मेरे पास ये है? कभी आप किसी चीज़ के लिए खुश हुए कि हाँ मेरे पास ये है? खुश होना सीखिए, अपने आप से प्यार कीजिए। याद रखिए, यदि अपने आप को छोड़ के किसी और से प्यार किया तो अंत में पछताना पड़ेगा। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देना चाहता हूँ। और जितने भी मेरे यहाँ पे साधक व साध्वी हैं, उनसे मैं अनुरोध करता हूँ कि कृपया हो सके तो जन कल्याण के लिए इस मंत्र का प्रयोग करें, दूसरों के हित के लिए इसका प्रयोग करें। जो हम यहाँ पे मंत्र बताते हैं ये किसी की ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए नहीं है, ना ही किसी की ज़िंदगी से खिलवाड़ करने के लिए। ये मंत्र आपके अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए हैं। हम ऊपर वाले का सहारा तभी लेते हैं जब हमारे हाथ से काबू से बाहर हो जाती है चीज़। तो मैं आशा करता हूँ आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को इतना शेयर करो कि हर एक जो भी आज के समय में काम वासना में विलुप्त है वो मंत्रों की शक्ति को जान सके और इनका सही तरीके से जो है अनुसरण करे और इनका उपयोग करे। कृपया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपने सुझाव दें। ओम नमः शिवाय।